तो अब मैं रीवा की मनगमा बाजार में आ गया हूँ छोटा कस्बा है अलागी विदान सबा सीट जो मैंने बताया इसी का नाम इसी कस्बे से विदान सबा सीट भी तैसिल भी है क्या तैसिल भी है तैसिल मनगमा है तो आपके जो सिटिंग विधाएक बीजेपी के थे उनका टिकट काटने की कोई खास वज़े अब ये वो जाने हम लोग तो कांग्रेस के हैं कांग्रेस में वोट देते हैं कांग्रेस में देंगे अब है आपको शुकलाल पांडे अब भी? जी हमारा गाउं शहेवा है बरतमान में मैं ग्राम पंचाइज शहेवा का सरपंचो पार्टी कोई से हमारी पूर में बीजेपी थी लेकिन बरतमान में कांग्रेस में हूँ इसकी क्या वज़े? बिधायक जी से तरस्त हो के बिधायक जी के तो टिकटे कट गया? टिकट कट गया ना तो जो आएगा तो उसी तरह से ने चलेगा हम लोग गाउं का विकास नहीं कर पा रहे हैं सरकार की जो आज की डेट पनीटी है चाहे मन्रेगार से लेके हो चाहे अन्यमदों को लेके हो हम लोगों को पहले क्या होता था कि आज से पांच वर्स दस वर्स पूर्व जो है तो जनपर से सारे कारे सुर्कृत होते थे अब जिला अस्तरी और प्रदेश अस्तरी हो गए तो बहुत सारे सरपंचैसे हैं हमारे लगभग लगभग ग्रामिलों में मान के चलिए कि सतर परसंट सरपंचैसे हैं कि जो रीवा जिला नहीं जा सकते मन्रेगा का है न मुरुम का काम करार सकते हैं न मिठी का काम करार सकते हैं पूरे पंचायतों के लगभग लगभग में 88 ग्राम पंचायते हैं किसी ग्राम पंचायत में जिसमें विधायाग जी ने चाहा होगा कि हम इसको राजी दे दे बोस्य का हुआ है लगबग लगबग 60 पंचायते ऐसी है उगारे आपको विधायक प् Loud जीले बताईये क्या होई सबर कर प कोई भी बिजानसभा ऐसी नहीं है पहले क्या होता था कि कांग्रेश बीजेपी और बीस्पी थी इस बार जो है तो सपा और आम आदमी आप आ गई तो यह सारा गणित जो है तो बिगड़ा हुआ है अभी कोई भी कहना आ गई लेकिन ज्यादातर सीटों पर आप देखें 230 सी बीजेपी में होगे तीसरी पार्टी बहुत कम सीटों पर मुझे लगता है ऐसा कि क्योंकि बाद में जाते जाते चुनाओ अब क्यों आमने सामने का हो जा रहा है ज्यादा अत्तर जगा है अब उसमें कौन भारी है यह कहना बड़ा कठी में मामा की आएगी सरकार की जाए पर बाहर ने जो है चलिए ठीक है मामा है पर मामा लेह तो घय नदेवे मामा का घर के बात मैं के मामा तो बहुत दूर के कोड़ी हैं अगर न बात करता हूँ गराम पंचाइट से जुड़ी हुई बात करता हूँ ग्राम पंचायतों में बर्तमान में यह जिती है कि कि न हो जमाना था मोबाईल अब ले लिये हैं तो एक लीद प्रदान के बारे में तो सब कहते हैं यह आम आदा थे लोगों की कह देने की एतना काम कर आ रहा तो इतना खा गया इतना खा गया लेकिन सर्पंच को मिलता क्या है क कि अभी रहें यहल कि अभी रहें हैं त भी तो में सब आहें कि और यह टारा साल शासन के लागों ने महीं समраइबदी आपकी परटी का आंपकीहини हैं अफींपर कुल नाजाद कर रही हैं यह जालू किए हैं तो आपना चालू कि भजिसके पहले काहिने कर दिया तहीं तीने महिन चुनाओ बचा तभी कही किये अब तो यह जो भी गवर्मेंट बने गी तू उस यह जना को संचाली तो रखेंगी तो यह उम्र के आदमी हो क्या है आपका सरकार चुनाव के बारे में सरकार बदल जाएगी परिवरतन होना चाहिए युबाओं के हिसाब से बता रहें कि परिवर्तन होना चाहिए 18 वर्ष लगातार सरकार है, यूबाओं के लिए न रोजगार है, न कुछ है, यहाँ के यूबा बाहर जाते हैं, कंसिक वरीबा में भी होना चाहिए सब लों कर रहे हम पार्टी से किसी के पार्टी से नहीं है और इस चुनाव में तो करते हैं हम मन खेती करते हैं कि किसानी सरकार की तरफ से क्या चला सरकार की तरफ से कुछ नहीं है जो है तो सब लोग लुबावन वादा करते हैं और इसमें जो है तो हम लोग खुस नहीं है इसमें जो है जो है तो अनाज का उचित मोल नहीं मिल रहा है जो है हम लोग जो है त महिलाओं वाला मामला जो लाडली भेहना वाला यह महिलाओं वाला जो है तो इसमें हमें तो नहीं लगता कि कोई असर पड़ेगा नहीं अब मैं थोड़ा कुछ और लोगों से बात करता हूं